रोशनी रोज की तरह सुबह उठते ही नहा धोकर माता लक्षमी की पूजा अर्चना करने लगती है जै लक्ष्मी माता मैया जै लक्ष्मी माता तुमको निश्दिन सेवत हरे वेश्नु विधाता ओम जै लक्ष्मी माता सुबह सुबह रोज शुरू हो जाती है लक्ष्मी माता लक्ष्मी माता गरीबी तो इस घर से जाती नहीं है फिर तेरी लक्ष्मी माता करती क्या है? ये तो मत कहो मा, जितने हालत हमारे बुरे हैं, मुझे तो ऐसा लगता है कि मातारानी नहीं सम्हाल रखा है, वरना तो अब तक सब कुछ बिखर जाता ये तूटी फूटी जोपड़ी, ये चार बरतन, जिसमें कभी कभी ही दाल चावल भरा जाता है, और ये फटे पुरानी कपड़े, बच्चों तक को तो कुछ मिलता नहीं है, क्या बात है? मुझे तो लगता है, तेरी माता लक्षमी हम सब पर कुछ ज़्यादा ही प्रसन है, अपनी माता लक्षमी से कहे कि हम पर इतना प्रसन होनी की आवशक्ता नहीं है, रोष्णी जानती थी कि उसकी सासुमा को उसका पूजा पाट करना बिलकुल पसंद नहीं है, लेकिन रोशनी को तो अपनी माता लक्षमी पर पूरा भरोसा था। उसे लगता था कि जो कुछ भी अभी हो रहा है, वो सभी भगवान की कृपा से ही हो रहा है। वन्ना पती के मर जाने के बाद रोशनी के पास कुछ भी नहीं था। बड़ी मुश्किल से उसे एक जगह रोजगार मिला था। पूरा दिन इटों को तोड़ने के बाद उसके हाथ लहु लुहान भी हो जाते थे। लेकिन फिर भी घर आते ही उसकी सास उस पर राशन पानी लेकर चढ़ जाती थी। ऐसे ही आज पूरा दिन जब रोशनी काम करके घर आती है तो अपनी उंगली पर हल्दी ल लग रहा है। मा, गर्मी बहुत है, इंटे तप रही थी, बस हाथ से हथोड़ा छूट गया और सीधा उंगली पर जा लगा। अब तेरे बहाने शुरू हो जाएंगे, रोटी नहीं बन सकती। कान खोल कर सुन ले, रोटी ही बनेगी। रोशनी पलट कर कोई जवाब नही लगती है। उसके हाथ में बहुत दर्द था, तभी उसकी बेटी उसके पास आती है। मा, तेरे हाथ में तो बहुत दर्द हो रहा है, तेरा चेहरा भी पीला पड़ गया है। लाओ मा, मैं बनाती हूँ, जैसे तैसे बनेगी, लेकिन बन तो जाएगी न। अरे नहीं नही बेटा कोई दर्द नहीं है बस अभी दो मिनट में रोटियां बन जाएंगी उसके दोनों बच्चों को बड़ा दुखो रहा था अपनी मा को इतनी तकलीफ में देख कर लेकिन रोशनी उन्हें जाहिर नहीं होने दिना चाहती थी वो अपनी आखों में आ रहे आंसुओं को बार बार पोच रही थी ही माता रानी अब मैं क्या करूं कि तेरी कृपा मेरे परिबार पर खूब बरसे अगले दिन रोशनी काम पर जाती है तब ही वहाँ पर एक बूढ़ी औरत आती है बेटी थोड़ा पानी तो पिलाना बहुत गर्मी हो रही है तुम बैठो अम्मा मै पानी लेकर आती हूँ ये तो गर्म हो गया है रोशनी बरतन लेकर भाग कर जाती है और दूर रखे घड़े में से ठंडा पानी लेकर आती है वो पानी पिलाने के चकर में ये भी भूल जाती है कि वो बिना चपल पहने ही भाग गई जब वापस आती है तो उसके पैर जल पूरी होए। अरे माता रानी को प्रसंद करना कोई बड़ी बात नहीं है बस तु एक काम कर शुक्रवार के शुक्रवार माता लक्ष्मी की पूजा कर उनका व्रत रख थोड़े ही दिनों में तुझ पर माता लक्ष्मी की कृपा बरसने लगेगी ये सुनकर रोश्नी खुश हो जाती है औ और माता रानी के सारे व्रत रखने की बात कहती है लेकिन पहले शुक्रवार ही जब उसकी सास को ये पता चलता है कि वो व्रत रख रही है तो घर में हंगामा हो जाता है अब तु एक और बहाना लेकर बैठ जाना कि मेरा तो व्रत है मैं काम पर नहीं जाओंगी मैं ऐसा मैं काम पर भी जाओंगी, लेकिन मुझे व्रत रखने दो, मेरी बड़ी इच्छा है कि मैं माता लक्ष्मी के व्रत रखूं। एक बात कान खोल कर सुन ले, व्रत के बहाने फल फ्रूट कहाने की सोच रही है न, तो दिमाग से ये बात बिलकुल निकाल दे न। रोष्णी को समझ नहीं आ रहा था कि वो अपनी सासु मा को कैसे समझाए, कि उसका मन कर रहा है व्रत रखने का, वो कोई बहाना नहीं कर रही, पूरा दिन भूकी प्यासी रहकर रोष्णी माता लक्ष्मी का व्रत पूरा करती है, लेकिन शाम को वो घर में खीर नहीं बना प ऐसे ही सुविकार कर ले मा, कहकर रोष्णी रोटी के साथ थोड़ी सी चीनी रख कर खा लेती है, पर उसे आज बहुत अच्छा लग रहा था, क्यूंकि आज उसका व्रत पूरा हो गया था, अकले दिन सुबह अपने छोटे बच्चों को स्कूल भेज कर रोष्णी भी काम पर निकल जाती है, पुरा दिन पत्थर तोड़ने के बाद, शाम को जब वो घर आती है, तो देखती है, उसका बेटा बुखार से तप रहा है, मा, भाई को स्कूल में ही बुखार हो गया था, मेरी टीचर ने चुट्टी से पहले ही हमें घर भेज दिया, और कहा, जब तक ये ठीक नहीं हो जाता, स्कूल मता ना, इसे तो बहुत तेज बुखार है, मैं इसे डॉक्टर की पास लेकर जाती हूँ, ये ले, कल तुने वरत रखा, और आज बेटा बीमार हो गया, जरूर तेरे वरत में कोई कमी रह गई होगी, तब ही कहती हूँ, ये पूजा पाठ म उसके बाद वो उसके सर पर ठंडे पानी की पट्टियां रखती है, मनही मन माता रानी को याद करती है, दो दिन बाद उसके बेटे का बुखार उतर जाता है, तब वो अपना दूसरा वरत भी रखती है, और इस तरह करते करते, रोशनी अपने सारे वरत पूरे कर लेती है सात्वे वरत के दिन उसने सुना था कि माता लक्षमी के लिए खीर का भोग लगाना चाहिए और कुछ औरतों को घर बुला कर खाना भी खिलाना चाहिए जब उसने अपनी सास से इस बारे में बात की सब कुछ फाल्तू के खर्चे हैं घर में कुछ नहीं है और ये औरतों को खाना खिलाने की सोच रही है ऐसा मत कहो मा मैं ठेकेदार से कुछ पैसे लेकर आई हूँ उससे मैं सब के लिए खीर बना दूँगी कर जो करना है मैं कौन होती हूँ बोलने वाली वैसे भी यहाँ पर मेरी बात सुनता ही कौन है अगर मेरा बेटा जिन्दा होता तो मुझे सर आखों पर बठा कर रखता लेकिन तू तो मेरी एक नहीं सुनती रोशनी को बड़ा दुख हो रहा था कि उसकी सास उसे समझने की कोशिश नहीं करती वो चुपचाप रसोई में जाती है और खीर बनने के लिए रख देती है तभी साथ औरतें उसके घर आती है बहुत प्यास लगी थी तुम्हारे घर का दरवाजा खुला देखा तो यहाँ चले आए बहन थंडा पानी पिला दो रोश्नी साथ औरतों को देख कर बहुत खुश होती है वो उन सब को बैठने के लिए कहती है फिर वो माता लक्षमी को भोग लगाती है और उन सब को पानी के साथ साथ खीर खाने को भी देती है बहुत मजा आ गया हमें तो भूग भी लगी थी लेकिन फिर सोचा एकदम से कैसे खाना मांगे तुम्हारा भला होगा तुम्हारी सारी मनो कामना पूरी होगी हाँ हाँ तुम्हारा पेट भर गया अब तो कुछ भी कहोगी फिर ऐसा कुछ नहीं होता है कोई मनो कामना पूरी नहीं होती कोई भला नहीं होता मेरी सासु मा की बातों का बुरा मत मानना बेटी के खोने के बाद ये कुछ ज्यादा ही दुखी रहने लगी है इसलिए कभी भी अच्छा नहीं सोच पाती आप लोगों ने मेरे घरा कर जल और अन ग्रहन किया मैं इसके लिए आपके आभारी हूँ तभी वहाँ पर तेज रोश्नी होती है वो सातों औरतें आपस में मिल जाती है और वहाँ पर लक्ष्मी माता प्रकट होती है रोश्नी की आँखें भराती है उसकी सासु मा आश्चरी चकित होकर ये सब देख रही थी तुमने मेरे व्रत पूरी निष्ठा के साथ किये है मैं तुम्हारी तपस्या से बहुत प्रसन्न हूँ रोश्नी मांगो क्या मांगती हो हे माता रानी आपके दर्शन हो गए इससे बढ़ाओ मुझे और क्या चाहिए तेरी क्रिपा बस मुझ पर और मेरे परिवार पर हमेशा पनी रहे हे माता लक्ष्मी मुझे एक शमा करना मैंने अपनी बहु को बहुत ही भला बुरा का तेरा व्रत रखने से भी मना किया मुझे लगता था कि भगवान कुछ नहीं करते हे मातारानी मैं जानती हूँ, मेरी बहु तुमसे कुछ नहीं मागेगी, लेकिन मैं दुखियारी तुससे प्रार्थना करना चाहती हूँ, हे मातारानी हम गरीवों परक्रिपा करो, मेरे पोता-पोती अच्छा जीवन बिताए, इसके लिए उनके पास धन-धान्य की कोई कमी ना रहे, मेरी बहु काम पर जाती है, इसके पीछे से मुझे ही सब कुछ देखना पड़ता है, इसलिए मुझे तो अच्छा स्वास थे दो, ताकि मैं इन सब चीजों को समभाल सकूँ, और मेरी बहु बड़ी ही ना समझ है, जल्दी ही लोगों की बातों में आ जाती है, इ रोश्नी, मैं तुम्हें आशिरवात देना चाहती हूँ, आज के बाद तुम्हें कभी भी धन की कमी नहीं होगी, तुम्हारे घर में सुक सम्रिध्धी और स्वास्थे हमेशा बना रहेगा, ये कहकर मातालक्ष्मी बहां से अंतर ध्यान हो जाती है, रोश्नी बहुत खु रोश्नी ने जैसे ही ये शब्द बोला कि सब अच्छा ही होगा, उनके घर की हालत अच्चानक से बदलने लगी, उनका तूटा फूटा घर सुन्दर घर में बदल गया, रोश्नी के बरतन अन और धन से भर गया, बच्चे स्कूल से आये, तो उन्होंने भी देखा कि घर में तो सब कुछ है, ये देखकर वो दोनों खुश हो गए, उनके लिए वहाँ पर सुन्दर सुन्दर कपड़े भी आ गए, जो उन्होंने पहने तो बहुत खुश हुए, ही मातारानी, तुने मुझे खरीब की मदद की, जिस प्रकार तुने मेरे दिन अच्छे कर दिये, इसी तरह ही मातारानी, तु सब की मदद कर। अब रोश्नी ने अपने घर के बाहर ही सबजियां बेचना शुरू कर दिया, और उसकी सबजियां हमेशा ताजी रहती, इसलिए उसके पास लोगों की भीड लगने लगी, वो कम दाम में अच्छी सबजियां देती थी, उसकी व्यापार में दिन दूनी रात चोगुनी त और अब दो उसके साथ साथ उसकी सासुमा भी माता लक्ष्मी की पूजा करने लगी। आटे की चक्की चला रही थी, तभी रिया उठकर आती है और अपनी मा से कहती है, मा, ओ मा, स्कूल की माडम ने फीज सब्मित करने को बोला है और मेरी नोटबुक भी भर गई है। टीचर हमेशा मुझे ही फीज के लिए और नोटबुक के लिए बोलती रहती है, सब बच्चों का काम भी तो कंप्लीट हो रखा है, लेकिन नोटबुक की वज़े से मेरा काम ही पूरा नहीं हुआ है। क्या बताओ बेटा, भगवान विश्नु ही हमारी मदद कर सकते है। मा, अगर कल आपने स्कूल में फीज जमान नहीं की, तो टीचर मुझे स्कूल से घर भेश देंगी। मा, मुझे बिलकुल भी अच्छा नहीं लगता, हर कोई मेरा मजाग बनाता है, आप कुछ करो ना मा। क्या करू बेटा, तेरी बाते सुनकर मैं खुद को बहुत लाचार महसूस कर रही हूँ, लेकिन मुझे अपने विश्नु भगवान पर पूरा भरोसा है, वो किसी ना किसी रूप में हमारी मदद करने के लिए जरूर आएंगे। तबे दामीनी के पास एक औरत आती है, जिसके पास 20 किलो गेहूं थे, वो औरत दामीनी को गेहूं देते हुए कहती है, बहन जी मुझे अरजिंट में 20 किलो गेहूं पिसवाना है, क्या अब भी आप मुझे ये गेहूं पीस कर दे सकती हो? अरे बहन जी मेरे पास तो पहले से ही बहुत सारे ओर्डर पड़े है, आपको एक दिन पहले आना था, अब अचानक से कैसे करूं में ये सब? बहन जी प्लीज भगवान के लिए कर दीजे, अब क्या बताओ आपको, एन मौके पर सारा काम खराब हो गया, मुझे भंडारे में 20 किलो आटा देना था, अब एन मौके पर बात को टाला भी नहीं जा सकता न, क्यूंकि भंडारे वाली बात है अच्छा चलिए, कोई बात नहीं, आप बस आदे घंटे के लिए वेट कीजे, अभी आपका काम कर देती हूँ सुभः सुभः ही दामिनी चक्की में गेहू डाल कर गेहू पीसना शुरू कर देती है, दामिनी सबसे पहले उस औरत को 20 किलो गेहू का आटा पीस कर देती है, वो ग्राहक बहुत खुश होती है, और खुशी-खुशी दामिनी को 500 रुपय का नोट पकड़ाती हुए कहती है, ये लीजे बहन जी, आपने मेरी बहुत मदद की है, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, दोबारा मुझे मुझे मौका लगेगा, तो मैं जरूर आपकी दुकान पर आऊंगी, लेकिन बहन जी, मेरे पास तो 500 का छुट्टा नहीं है, अब आपको 400 कहां से दूम है, अर और बाकी के 400 रूपए आप अपने पास रख लीजे, लेकिन बहन जी, ऐसे आपके पैसे नहीं रख सकती मैं, मुझे मेरी महनत के ही पैसे दे दीजे, अरे बहन जी, ये समझो कि तुम्हें ये पैसे तुम्हारी बहन ने दिये है, मुझे ग्राहक मत समझो, अपनी बहन और रख लो, अब मैं चलती हूँ, मेरे पास बिलकुल भी वक्त नहीं है, बंडारा करवाना है मुझे, इतना बोलकर वो औरत वहां से चली जाती है, तभी दामीनी अपनी बेटी से कहती है, बेटा, तेरी नोटबुक का जुगाड हो चुका है, चिंता मत कर, आज मैं तु उनों मा बेटी की बाते सुन लेती है, और गुसे में कहती है, हाँ, हाँ, ये चक्की तेरे बापने लगवाई है ना, जो इस चक्की के पैसे अपने बेटी को पढ़ाने लिखाने में बरबाद करने में लगी हुई है, अरे मेरी बात मान तो इसे भी काम पर लगा दे, जबान के लिए अभी कुछ मत बोलिये, क्यों रे कुलक्ष्मी, मेरे बेटे को तो खा गई तू, और अब तेरे हिसाब से मेरी जबान खुलेगी क्या, मेरा जब मन करेगा तब मैं बोलूँगी, अरे जब से इस घर में आई है, तब से मेरे घर में मनहुसी अथी चा गई ह एक तो मेरे जबान बेटे को खा गई, उपर से हमें बर्बात करने पर तुली हुई है ये माजी, भगवान के लिए शान्त हो जाएए, मैंने भी तो अपना सुहाग खोया है ना, मैं भी तो विद्वा हुई हूँ, उनके जाने से मेरा जीवन तहस नहस हो गया है, जितना दुख आपको है, उससे कई जादा दुख मुझे है माजी, मेरी बेटी के सर से बाप का साय हट चुका है, मेरे सर से सुहाग का साया हट चुका है, लेकिन तब भी इस गम को अपने मन में रखकर सबको खुश करने की कोशिश करती रहती हूँ मैं, अब जादा अच्छा बनने की कोशिश मत कर, तुम दोनों मा बेटी की शकले देखकर मुझे बहुत गुस्सा आता है दिल तो करता है कि दोनों को जान से मार दू, लेकिन मजबूरी है मेरी भी, मजबूरी में तुम दोनों को यहां रखना पड़ता है, वरना मेरा बस चलता तो कब का तुम्हें इस घर से धक्के मार कर निकाल देती। ऐसे ही एक दिन दामिनी गेहू पीसने के लिए चक्की चलाना शुरू करती है, लेकिन उसकी चक्की चलने का नाम ही नहीं ले रही थी, पेचारी दामिनी बहुत परेशान हो जाती है, वो बार बार चक्की को ठीक करने की कोशिश कर रही थी। हे भगवान जी अब आप ही मेरी मदद कीजिये अचानक से इस चक्की को पता नहीं क्या हो गया है लाग कोशिश करने के बावजूद ये तो चलने का नाम ही नहीं ले रही है बाहर सारे ग्राहक खड़े है अब क्या जवाब दूँगी मैं सब को भगवान अब तू ही मेरी ल इस बीच दुकान के बाहर जिन-जिन लोगों ने दामिनी को एक दिन पहले गेहू दिये थे वो दुकान के बाहर अपना आटा लेने आ जाते है लोगों की भीड देख कर दामिनी और भी ज़ादा परिशान हो जाती है तब ही उसकी सास वहां आती है और कहती है अरे नालाय यक क्या करने लगी? बाहर सारे ग्राहक भीड लगा कर खड़े है. आखिर कब देगी इनको आटा? अभी तक तेरा काम हुआ ही नहीं क्या? माजी वो दरसल बात ये है कि बहुत देर से चक्की को चलाने की कोशिश कर रही हूँ. लेकिन चक्की चलने का नाम ही नहीं ले रही है. लगता है कि ये खराब हो गई है. इसे ठीक करवाना पड़ेगा माजी? हाँ हाँ चक्की तो खराब होगी ही ना क्यूकि तेरा मन तो काम में लगता ही नहीं है. सारा दिन तो तु यहाँ बहाँ मटर गस्ती करती रहती है और फिर दिखावा करने के लिए भगवान विश्नु की पूजा करने लगती है. अरे ऐसे ही गर ग्रहस्ती नहीं चलती? मा जी आपको जितना डाटना है डाट लीजिएगा. फिलहाल के लिए अभी मेरे पास बिल्कुल समय नहीं है. आप मेरी मदद कीजिए ना. अरे मैं क्यों तेरी मदद करूँ? चाहे मशीन खराब हो या इस दुनिया में अकाल पड़ जाए. मुझे तो बस पैसों से मतलब है. शाम को मुझे हिसाब चाहिए. अब तो तेरे उपर है कि तू क्या करने वाली है. अगर तुने शाम तक मुझे पैसे नहीं दिये तो मैं तुझे और तेरी बेटी को घर से निकाल दूँगी. उसके बाद तुम दोनों मा बेटी अपना रहने का जुगाड कर लेना. आप चिंता मत कीजे. मैं कैसे भी मशीन को ठीक कर लूँगी. इतना बोलकर विमला अंदर चली जाती है और बेचारी दामीनी अकेले ही परेशा हो रही थी. तब ही एक लड़का जिसके उम्र लगबग 15 वर्ष होगी वो दामीनी से बोलता है. क्या बात है दीदी? आज आपने आटा समय से नहीं पीसा क्या? अब क्या बताओ तुम्हें? मशीन चलने का नाम ही नहीं ले रही है. ऐसा लगता है जैसे इसे ठीक करवाना पड़ेगा. बाहर इतने सारे ग्रहक खड़े हैं. अब अचानक से उनको क्या जवाब दू मैं? अरे अचानक से मशीन को क्या हो गया? लाओ दीदी, मैं एक बार चेक करके देखता हूँ. इतना बोलकर वो लड़का चक्की को ठीक करने की कोशिश करता है. लेकिन उस ग्रहकों को देख लेता हूँ. और हाँ, आप चिंता मत करिएगा, कुछ नहीं होगा. आपके पास बिलकुल वक्त नहीं है. जल्दी से जाईए और मकैनी को लेकर आईए. ठीक है, मैं अभी जाती हूँ. तब तक तुम सब संभाल लेना. इतना बोलकर वो लड़का दामीन के जाते ही, वो लड़का विश्नु भगवान का अवतार ले लेता है. और चक्की से सभी ग्रहकों के गेहूं को पीसना शुरू कर देता है. थोड़ी ही देर में, जब दामीनी वहां आती है, तो वो विश्नु भगवान को चक्की चलाता हुआ देखकर हैरान हो जाती है. उसकी आखे फटी की फटी रह जाती है. हे विश्नु भगवान जी, साक्षात आपके दर्शन हो गए मुझे. आपके दर्शन करके मेरा तो जीवन ही धन्य हो गया है. अगर अब मुझे मौत भी मिल जाए, तो मुझे कोई गम नहीं होगा. मुझे आप पर पूरा भरोसा थ कि आप किसी ना किसी रूप में मेरी मदद करने के लिए जरूर आएंगे. तुम मेरी बहुत बड़ी भक्त हो. इसलिए मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ. तुम्हारे हर अच्छे बुरे वक्त में मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ. लो, तुम्हारी मशीन अब पूरी त जादा खराब है, मैं अपनी बेटी को अच्छी शिक्षा देना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि मेरी बेटी पढ़ लिखकर एक कामियाब इंसान बने। इतना बोलकर विश्नु भगवान वहां से चले जाते है, जिसके बाद दामिनी अपने सभी ग्रहकों को उनका आटा दे देती है, और ऐसे ही समय बीटता गया। बढ़ती है। बढ़ती है। जिसके बाते है।